स्टूडेंट्स, बच्चों कल हमने पढ़ा था, हमने कल चैप्टर स्टार्ट किया था Adventures in Antarctica, जिसमें हमने लास्ट पॉइंट पे ये छोड़ा था कि वो बच्चे बहुत एक्साइटमेंट से पेड़ के पास जाते हैं, क्रिसमस ट्री के पास, लेकिन देखते हैं कि वहाँ पे कोई गिफ्ट नहीं होता, सिर्फ वाइट एनवलप में हो, दो वाइट एनवलप्स होते हैं जिन पे उनके नेम लिखे होते हैं। तो आज देखेंगे हम कि उन वाइट एनवलप्स में क्या होता है। पेज नंबर 44। तो बच्चों डिसअपॉइंटेड होके दुखी मन से उन्होंने वो एनवलप्स खोले एंड फाइनली खोलते ही वो सरप्राइज्ड हो गए क्योंकि उस पर कंप्यूटर प्रिंटेड इनविटेशन था एंड उस इनविटेशन में लिखा था कि उन लोगों को Antarctica जाना है फ्रॉम 17 टू 23 फरवरी 2005, फ्लाइट सैंटियागो टू पुंटा एरेनास। मतलब ये दो प्लेसेस हैं बच्चों, आपको पता है कि Antarctica तक डायरेक्ट फ़्लाइट नहीं जा सकती, तो सैंटियागो से पुंटा एरेनास तक फ़्लाइट से जाएँ, जाएँगे एंड फिर उसके आगे पुंटा एरेनास से Antarctica तक वो शिप से जाएँगे। उन्होंने अपने आप को पिंच किया, जैसे बच्चों नहीं होता जब कोई ऐसा, अ, शॉकिंग न्यूज़ मिलती है तो हम लोग कहते हैं मुझे पिंच करो, पिंच मी। तो देखने के लिए कहीं वो हैलुसिनेट तो नहीं कर रहे थे, मतलब वो कहीं ख्वाबों में तो नहीं खोए हुए थे, वो सच में रियलिटी थी। ठीक है, वो दोनों सोचने लगे Antarctica, are they kidding us, क्या मतलब ये स-, मजाक तो नहीं कर रहे, Antarctica ले जा रहे हैं। फिर उनके बच्चों पेरेंट्स आ गए हँसते हुए और बोलते हैं कि इट्स ट्रू, ये सच है। They assured them. They along with us had been invited to go to Antarctica. बच्चों इन बच्चों के साथ इनके पेरेंट्स को भी Antarctica जाने की इनविटेशन मिली थी। क्यों? As a part of an expedition led by Chile, Chilean Navy. Chilean Navy बच्चों, चाइल की जो नेवी थी वो एक एक्सपीडिशन कर रही थी और वो एक्सपीडिशन क्या था कि फर्स्ट मोबाइल फ़ोन उन्हें Antarctica मेनलैंड पे लगाना था। अभी तक बच्चों इन लोगों के लिए जो Antarctica था वो केवल, बच्चों एक्सपीडिशन का मतलब तो आप समझ गए ना, जर्नी जो हम करते हैं किसी पर्टिकुलर पर्पस के लिए, ठीक है, तो वो एक्सपीडिशन था फर्स्ट मोबाइल फ़ोन लगाने के लिए। अभी तक इनके लिए, इन बच्चों के लिए जो Antarctica था वो केवल ज्योग्राफी बुक्स तक सीमित था। उन्हें पता था ये सेवेंथ कॉन्टिनेंट है, बहुत ज़्यादा अनएक्सप्लोर्ड है, लार्जली अनएक्सप्लोर्ड, मतलब इस पर ज़्यादा लोग गए नहीं हैं क्योंकि ये बहुत ज़्यादा स्नो एंड आइस से कवर रहता है पूरा साल। यही बातें जो हमें पता है, आप पढ़ भी चुके होगे अपनी जूनियर क्लास की एसएसटी में, इन लोग को भी यही चीज़ें पता थी। और क्या पता था इनको, इट प्रोड्यूस गाइगेंटिक आइसबर्ग्स, बहुत बड़े बड़े आइसबर्ग्स। आइसबर्ग्स आप जानते हो बच्चों, जो माउंटेन से ग्लेशियर्स निकलते हैं बड़े बड़े, उनका कुछ हिस्सा उनका कुछ हिस्सा जो पानी में मैक्सिमम नीचे रहता है एंड थोड़ा सा ऊपर रहता है। तो वो कहते हैं बहुत ज़्यादा आइसबर्ग्स हैं और कॉकी लिटिल पेंगुइन्स हैं जो छोटे छोटे क्यूट बटलर्स की तरह लगते हैं ब्लैक एंड वाइट यूनिफॉर्म में, है ना। मतलब यही सारी चीज़ें वो इमेजिन करते हैं। और पुराने ज़माने में Antarctica को टेरा इनकॉग्निटो भी कहा जाता था, जिसका मतलब है the unknown land. Terra means terrain, धरती, और इनकॉग्निटो मीन्स अननोन, ठीक है। और अब ये फाइनली प्लान कर रहे थे अपनी ट्रिप वहाँ जाने के लिए, इतनी दूर प्लेस पे बच्चों, जो अननोन है, बहुत दूर है, फार अवे प्लेस है, तो इनके लिए उसको बिलीव करना बहुत ज़्यादा हार्ड हो गया था। अभी से उनको फीलिंग आ रही थी as if they were great explorers ready to take on stormy seas and discover the untold secrets of our planet. बच्चों जैसे हम लोग मूवीज़ वगैरह देखते हैं जिसमें क्या होता है, जो पायरेट्स होते हैं या एक्सप्लोरर्स होते हैं वो सी में जर्नी करके बहुत दूर दूर तक जाते हैं, राज निकालते हैं क्या इस, इस प्लानट के राज छुपे हुए हैं। तो वैसे ही इनको भी कुछ फीलिंग आ रही थी। सबसे पहले तो इनके लिए बिलीव करना ही बहुत मुश्किल हो गया था कि सच में ये Antarctica जा रहे हैं। उसके बाद बच्चों जब इन ये सोचने लग गए, आपको भी बच्चों कहीं पे अगर प्लेस, किसी प्लेस पे आपके पेरेंट्स बताएँ कि हम वेकेशंस में यहाँ घूमने जा रहे हैं, तो आप पहले से ही उस प्लेस को इमेजिन करने लग जाते हो। फॉर एग्जांपल अगर मैं कहूँ कि हमें नेक्स्ट वेकेशन में ताजमहल जाना है, तो आप अभी से इमेजिन करने लग जाओगे मैं वहाँ पे पिक्चर्स खिंचवाऊँगा, मैं ऐसी पिक्चर्स खिंचवाऊँगी, ऐसे करके। तो ये लोग भी इमेजिन करने लग गए थे। उसके बाद फिर क्या हुआ, they couldn't wait to surf the internet. Internet surfing बच्चों आप सब लोग जानते हो, बहुत ज़्यादा स्मार्ट बच्चे हो। अभी भी अगर आप ये वीडियोस देख रहे हो तो इंटरनेट के थ्रू देख रहे हो। तो internet surfing is actually searching, जो भी आपको सर्च करना है वो नेट पे सर्च करना इज़ इंटरनेट सर्फिंग, ठीक है। इस, एक साइट से जब हम दूसरी साइट पे जंप करते हैं, जैसे आपको एक जगह इन्फॉर्मेशन नहीं मिली, फिर हम दूसरी जगह पे गए, फिर तीसरी जगह पे गए, एक जैसे सर्फिंग करते हैं वैसे ये लोग कर रहे थे ज़्यादा ज़्यादा इन्फॉर्मेशन निकालने के लिए। और बच्चों इनको क्या पता चला कि इनके रास्ते में दुनिया के कुछ सबसे ज़्यादा वॉयलेंट सीज़ आने वाले हैं। वॉयलेंट सीज़ मतलब जिनमें बहुत ज़्यादा आप समझ सकते हो तूफ़ानी सीज़ आने वाले हैं। And skim past yet yet unnamed islands to reach the mysterious continent of Antarctica. और क्या बच्चों इनको पता चला कि इनके रास्ते में कई आइलैंड्स आएँगे जो अननेम्ड है, मतलब जिनके अभी नामकरण भी नहीं किए गए हैं। एंड वॉयलेंट सीज, तूफ़ानी, आप से कह सकते हो तूफ़ानी रास्ते से और फिर ऐसे आइलैंड से होके ये Antarctica तक पहुँचेंगे।
Our sailing route would take us from the city of Punta Arenas in Chile through the Strait of Magellan. बच्चों वो अपना अब रूट डिस्क्राइब कर रहे हैं, क्या कह रहे हैं, हमारा सेलिंग रूट क्या होगा, सेल कहाँ से करेंगे। बच्चों पहली चीज़ तो हमने देखी कि 17 टू 23 के लिए इनकी फ़्लाइट होगी सैंटियागो से पुंटा एरेनास, ठीक है। अब उसी सिटी से आप पुंटा एरेनास का हो, आप पंटा एरिनास का हो, एक ही बात है। अब पंटा एरिनास से चाइल तक, पंटा एरिनास चाइल में एक सिटी है, वो सेलिंग होगी उनकी, वहाँ से स्टार्ट होगी उस सिटी से, एंड फिर स्ट्रेट ऑफ मैगलन से होते हुए, बीगल चैनल से होते हुए, वॉलेस्टन आइलैंड के लेफ़्ट में, केप हॉर्न के लेफ़्ट में, फिर बहुत सारी प्लेसेस बच्चों आगे हम कल डिस्कस करेंगे। तो आज का आप अपना असाइनमेंट नोट करेंगे। आपका असाइनमेंट है बच्चों, फर्स्ट क्वेश्चन है, फर्स्ट क्वेश्चन है बच्चों कि आपको लिखना है उनके जो स्टार्टिंग में उनका ट्रैवल है, जो कैसे वो ट्रैवल करेंगे। हाउ विल, जो बच्चों आपके ऑथर्स हैं, ऑथर्स नेम आपको पता है, how will Surabhi and Rishi Thomas travel. तो आपको वो पूरा रूट लिखना है कि 17 से 23 फरवरी वो फ़्लाइट लेंगे कहाँ से कहाँ तक, फिर शिप से कहाँ से कहाँ तक जाएंगे। ठीक है बच्चों, चलिए।